मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए। नमस्कार, Cooking With Shalini में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे amritsari nutri. amritsari nutri बहुत ही फेमस है। ये मेरे व्यूअर्स की डिमांड पे मैं आज आपको न्यूट्री बनाना बताऊंगी कैसे बनाते हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से इसको बनाया जाता है और बहुत ही ये टेस्टी होती है। इसे कुलचों के साथ खाते हैं। तो आइए देखते हैं इसको बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है। न्यूट्री बनाने के लिए हमें चाहिए है साबुत न्यूट्री, प्याज कटा हुआ, प्याज grated, tomato puree, nutri masala, नमक, देगी मिर्च, सूखा धनिया, रिफाइंड ऑयल, देसी घी और बटर। आइए अब हम बनाना शुरू करते हैं अपनी amritsari nutri. amritsari nutri बनाने के लिए हमने ये न्यूट्री ली है, ये साबुत न्यूट्री है, आप देख सकते हैं। इसको हमने दो घंटे के लिए भिगो लिया है। भिगोकर हमने इसको पानी में अच्छे से दो तीन बार धोकर अच्छे से इसको इस तरह से स्क्वीज़ कर लिया ताकि इसका जो पानी है वो निकल जाए। उसके बाद ये इस तरह से बनकर तैयार हुई है, आप देख सकते हैं। इसको हम बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए हमने गैस पे पैन रख दिया है। इसमें हम डालेंगे रिफाइंड ऑयल, तकरीबन एक कच्ची रिफाइंड ऑयल की डालेंगे। और इसमें डाल देते हैं हम अपना ये आ, मिक्सी में हमने ग्राइंड किया है, बिल्कुल अच्छे से पीस लिया है। ये दो प्याज हमने लिए हैं, ये इसमें डाल देते हैं। और एक बड़ा प्याज हमने लिया है, इसमें हमने एक पीस अदरक का छोटा डाला है, इसको हमने चॉप कर दिया है, फाइन चॉप करा है, ये भी इसमें डाल देते हैं। हमने एक प्याज लिया बड़ा, इसको अदरक के साथ लेकर चॉप कर लिया। और हमने दो प्याज अलग से लिए, उसके साथ सात आठ तुरियाँ हमने लहसुन की ली और इसको मिक्सी में अच्छे से फाइनली जो है ग्राइंड कर लिया। ये दोनों हम इसमें डालकर इसको लाइट ब्राउन करेंगे। जितनी देर हमारा ये लाइट ब्राउन हो रहा है उतनी देर हम अपनी न्यूट्री को इस तरह से काट लेंगे छोटे पीसेस में। ये अच्छे से भीग चुकी है, खूब आप देख सकते हैं स्पॉन्जी हो गई है। अगर आपके पास टाइम नहीं है भिगोने का और आपको इंस्टेंट न्यूट्री चाहिए तो आप इसको गर्म पानी में भिगो सकते हैं, या गर्म पानी में पानी में डालकर आप इसको दो तीन मिनट के लिए माइक्रोवेव कर सकते हैं, तो आपकी तब भी जो है न्यूट्री सॉफ्ट हो जाएगी। नहीं तो आप गर्म पानी में इसको पंद्रह बीस मिनट के लिए भिगो कर रखें, तभी भी ये बन जाती है। हम ज़्यादा टाइम के लिए इसको इसलिए भिगोते हैं ताकि ये अच्छे से खूब स्पॉन्जी हो जाए।
इस तरह से हमने सारी न्यूट्री को जो है छोटे छोटे पीसेस में काट लेना है। आप देख सकते हैं प्याज हमारे ब्राउन हो गए हैं। इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच सूखा धनिया और हिला लेंगे, मिक्स करेंगे। अब इसमें हम डालेंगे न्यूट्री का मसाला। ये न्यूट्री का मसाला अमृतसर का स्पेशल मसाला है, nutri masala. ये अमृतसर में ही अवेलेबल होता है। ये डालेंगे इसमें। अगर किसी को जो है ये nutri masala चाहिए हो तो मैं उनको कोरियर करवा सकती हूँ, क्योंकि ये मसाला यहीं पे मिलता है। ये एक पैकेट हम इसमें डाल देंगे। इसमें सॉल्ट ऑलरेडी पड़ा होता है तो हम बड़े ध्यान से इसमें जो है नमक डालेंगे। पहले हम टेस्ट कर लेंगे, अगर हमें इसमें सॉल्ट डालने की ज़रूरत लगे तो ही हम इसमें नमक डालेंगे। सारे मसाले जो है इसमें अवेलेबल होते हैं, अच्छे से डले होते हैं। आधा मिनट के लिए हम इसको भून लेते हैं। अब इसमें डालेंगे हम टमाटो प्यूरी। ये हमने चार पांच टमाटर को लेकर अच्छे से धो लिया है। बिल्कुल लाल टमाटर लेने हैं, उनको धोकर हमने मिक्सी में अच्छे से इसको पीस लिया है, बिल्कुल बारीक। ये डाल देते हैं इसमें। गैस को तेज़ कर देते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। इसमें हम देगी मिर्च डालना चाहें तो हम डाल सकते हैं, नमक डालना चाहें हम अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। हमने ऑप्शनल रखा है इसको क्योंकि इसमें ऑलरेडी सब कुछ होता है, इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती है डालने की, लेकिन फिर भी अगर कोई ज़्यादा पसंद करते हैं तो वो डाल सकते हैं। इसमें हम अपनी न्यूट्री जो हमने काट ली है वो उसमें डाल देते हैं। याद रहे कि न्यूट्री को हमने अच्छे से धो लेना है। इसमें अब हम डालेंगे अपनी मलाई या क्रीम डाल सकते हैं, दो बड़े चम्मच भरकर। इससे थोड़ी न्यूट्री में सॉफ्टनेस आती है। घर की मलाई डाल सकते हैं, नहीं तो आप अमूल की क्रीम डाल सकते हैं इसमें। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। और इसमें डाल लेते हैं थोड़ा पानी, तकरीबन एक कप पानी का डाल लेंगे। अच्छे से इसको हिलाएंगे। इसको हम ढक देंगे और ढककर पाँच से दस मिनट तक हम इसको गैस पे जो है बॉईल होने देंगे। न्यूट्री चेक कर लेते हैं अपनी। इसमें अच्छे से बॉईल आ गया है। पाँच दस मिनट हो गए हम इसको गैस पे रखे हुए। गैस को अब बंद कर देते हैं।
इसको नीचे उतार लेते हैं और एक नॉन स्टिक तवा लेते हैं। गैस खोल लेंगे और ये तवा रखेंगे। इसको गर्म होने देंगे और इसमें डालेंगे हम एक चम्मच अमूल बटर। इसको मेल्ट होने देते हैं। ये जो हमारा nutri masala है, स्पेशल nutri masala, ये डालेंगे थोड़ा सा इसमें, तकरीबन आधा चम्मच इसमें डाल लेंगे और वन थर्ड स्पून डाल लेंगे इसमें देगी मिर्च, एक चम्मच देसी घी, थोड़ा कम ज़्यादा आप अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं। इसमें हम डालेंगे जो हमने न्यूट्री बनाई है वो डालेंगे इसमें। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। अच्छे से इसको जो है तीन चार मिनट के लिए भूनने देंगे तेज गैस पर। थोड़ा सा इसमें डालेंगे पानी, गैस को तेज़ कर लेंगे और इसको अच्छे से हिलाएंगे, अच्छे से इसको भूनेंगे। न्यूट्री हमारी बनकर तैयार हो गई है। इसमें हम थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं, इसको हिलाते हैं, इसको अब सर्व करेंगे। इस तरह से हमने इसको डाल देना है प्लेट में। और अगर हमने ऑथेंटिक तरीके से खाना पसंद करते हैं तो हम थोड़ी न्यूट्री को साइड पे करेंगे। इसमें डालेंगे थोड़ा सा बटर। ये कुलचे के साथ खाई जाती है, ये अमृतसरी कुलचा है। इसको हम इसके ऊपर रखेंगे इस तरह से, इस तरह से इसको सेकेंगे, को मोड़ेंगे।
और अपनी प्लेट में रखेंगे। इसे हम प्याज के साथ, हरी मिर्ची के साथ, और ये पुदीने की और इमली की चटनी है, पुदीने की और इमली की चटनी के साथ इसे खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है। बहुत ही टेस्टी न्यूट्री बनकर तैयार हुई है। आप इसे मेरी रेसिपी से ज़रूर बनाएं और अगर आपको nutri masala की कोई रिक्वायरमेंट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं। मेरी रेसिपी से बनाकर देखिए, अगर आपको पसंद आए तो आप लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।